अस्मिता की तरफ हम चलेंगे जो स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ी हुई हैं और बताएंगे हर सीट पर अब तक वोट परसेंट क्या कुछ आ चुका है और ये जानना जरूरी है ताकि ये पता चल सके कि हम शाम तक का भी आकलन कर सकें कि क्या कुछ वोट परसेंट अब तक जाएगा। ओवर टू you अस्मिता, क्या बता रही हैं?
बिल्कुल पारुल, जिस तरह से हम देख रहे हैं प्रथम चरण में जिस तरह से वोट प्रतिशत रहा, बाकी उसके बाद से निर्वाचन आयोग ने बहुत कोशिश की कि लोगों में जागरूकता ज्यादा हो और वोट परसेंटेज बढ़े। एक बजे तक का वोटिंग परसेंटेज उत्तर प्रदेश की आठ सीटों का हमारे पास आ गया है और उसकी जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले अगर हम पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अभी पैंतीस दशमलव सात तीन प्रतिशत जो है अभी तक का मतदान हुआ है, जो कि अच्छा नंबर है एक बजे तक का। अब सीटों की बात कर लेते हैं तो सबसे पहली सीट जहां पर वोटिंग परसेंटेज की जानकारी हम आपको दे रहे हैं वो है अलीगढ़ सीट। अलीगढ़ में भी अभी तक अच्छा मतदान हुआ है, एक बजे तक पैंतीस दशमलव पांच पांच प्रतिशत मतदान यहां पर अलीगढ़ में हुआ है। नेक्स्ट सीट की बात कर लेंगे, अगली सीट की बात कर लेंगे तो अगली सीट जहां की हम बात कर रहे हैं अमरोहा की, 40.67% मतदान हुआ है, जो कि अपने आप में एक अच्छा नंबर है। एक बजे तक लगभग 40% मतदान होना अमरोहा, अमरोहा की जनता में काफी ज्यादा उत्साह देखा जा रहा है। अगली सीट की बात कर लेते हैं जो कि उत्तर प्रदेश से ही है, बागपत सीट। यहां पर अभी तक चौंतीस दशमलव एक सात प्रतिशत मतदान हुआ है। उम्मीद यह है कि शाम छह बजे तक यहां पर भी मत, मतदान का प्रतिशत बढ़े और लोगों का भी जो है जमावड़ा जारी है, लोग लगातार जो है अपने मताधिकार का प्रयोग करने जा रहे हैं। अगली सीट की ओर बढ़ेंगे, अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट जहां की हम बात कर रहे हैं वो है बुलंदशहर सीट। 35.335% यहाँ पर मतदान हुआ है, पैंतीस प्रतिशत के लगभग यहाँ पर मतदान हुआ है और रिपोर्टर्स का कहना है कि अभी भी लोग जो है यहाँ पर जा रहे हैं, मतदान कर रहे हैं। ये आंकड़ा थोड़ी देर बाद बदल सकता है। अगली सीट की बात कर लेते हैं जो कि उत्तर प्रदेश से ही है, काफी महत्वपूर्ण सीट गौतम बुद्ध नगर सीट। यहाँ पर भी 36.05% मतदान हुआ है, यानी छत्तीस दशमलव शून्य पांच प्रतिशत का मतदान यहाँ पर हुआ है। अगली सीट की ओर बढ़ेंगे, अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट है गाजियाबाद सीट, काफी ज्यादा हॉट सीट, लेकिन यहाँ पर अगर हम दूसरी सीटों से कंपैरिजन करें तो मतदान प्रतिशत कम नजर आ रहा है। 33.99% यहाँ पर अभी मतदान हुआ है, यानी तैंतीस दशमलव नौ नौ प्रतिशत मतदान गाजियाबाद की सीट पर हुआ है। अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट भी उत्तर प्रदेश से ही, जो कि काफी ज्यादा यहाँ पर दिलचस्प मुकाबला है, मथुरा सीट। यहाँ पर माना जा रहा था कि अच्छी खासी संख्या में मतदान होगा एक बजे तक, लेकिन अगेन अगर हम दूसरी सीटों से कंपेयर करें तो यहाँ पर लोगों में उत्साह कम नजर आ रहा है। बत्तीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत ही यहाँ पर फिलहाल जो है एक बजे तक मतदान हुआ है। उम्मीद यह है कि छह बजे तक लोग जो है बड़ी संख्या में पहुंचेंगे और इस मतदान प्रतिशत में हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अगली सीट मेरठ सीट। जितना उत्साह यहाँ पर हमने देखा था प्रचार प्रसार के दौरान मेरठ में जनता का, उतना ही उत्साह यहाँ पर मतदान में भी देखा जा रहा है। आप देख सकती है 38.33% अभी यहाँ पर फिलहाल जो है एक बजे तक मतदान हुआ है, आगे भी ये संख्या बढ़ेगी। अगली सीट की बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश से ही। अगली सीट है जी।
जो आंकड़ा आया है वो 40 फीसदी अमरोहा सबसे ज्यादा वोट परसेंट अभी तक अमरोहा से सामने आया है। और ओवरऑल उत्तर प्रदेश की जो जानकारी मेरे सहयोगी दे रही थी, 35 फीसदी तक ये मतदान अब तक जा चुका है और हमारी नजर लगातार बनी हुई है।